मेरा नाम ओम प्रकाश सैनी है और आपको स्क्रीन पे मेरे मोबाइल नंबर दिख रहे होंगे। आप किसी भी प्रकार के नोट्स के लिए मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you so much.
Hello students, last videos में हम एक्सरसाइज 1.1 के फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। आज हम एक्सरसाइज 1.1 का थर्ड क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है, किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना या आर्मी की टुकड़ी को बत्तीस सद, बत्तीस सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकते हैं? तो इस क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड करना है, ये हमें क्वेश्चन को पढ़कर और उसमें एक एक चीज़ को समझते हुए आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर देखो हमें क्या दिया गया है कि 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी है। एक प्रकार से हम इसको अगर देखें तो कुछ इस तरीके से मान लो कि यहाँ पर 616 लोग खड़े हैं, ठीक है। और दूसरी जो टुकड़ी है वो किसकी है, बैंड की टुकड़ी, जिसमें मतलब आर्मी के जो परेड होती है उसमें परेड में जो पीछे सैनिक चल रहे होते हैं उनके आगे कुछ लोग बैंड साथ लेकर चल रहे होते हैं। तो उसमें कितने सदस्य हैं, उसमें है बत्तीस सदस्य। अब क्या है कि इन दोनों जो टुकड़ियां हैं इनमें आपको जो पंक्तियों की संख्या है, जो स्तंभों की संख्या है वो समान रखनी है। मतलब जितनी जितनी स्तंभ जो बैंड लेकर चल रहे हैं उनके बनेंगे, उनके पीछे उतनी ही जो पंक्तियां हैं, उतने ही जो स्तंभ हैं वो सेना के टुकड़ी के बनेंगे। तो मान लो कि कुछ इस तरीके से, मान लो बैंड के लिए अगर लाइनें बना दी गई, कोई पंक्तियाँ बना दी गई, तो उतनी ही जो पंक्तियाँ होंगी, उतने ही जो स्तंभ होंगे वो किन के होंगे, आर्मी के होंगे, सैनिकों की टुकड़ी के होंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर दोनों की संख्या समान रखनी है और अधिकतम स्तंभों की संख्या बतानी है। क्या बतानी है? अधिकतम संख्या बतानी है। तो अधिकतम संख्या हम जो एच सी एफ निकाल रहे थे तो एच सी एफ का ही जो मतलब होता है वो क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हाईएस्ट मतलब अधिकतम या फिर महत्तम लिख सकते हैं, महत्तम या फिर अधिकतम। क्लियर है? तो हमें ये समझ में आ रहा है कि हमें यहाँ पर एच सी एफ निकालना है। क्या निकालना है हमें? एच सी एफ निकालना है, क्योंकि हमें स्तंभों की अधिकतम संख्या बतानी है कि इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो देखो इसके लिए हम क्या करेंगे, एच सी एफ अगर हमें निकालना है तो उसके लिए देखो अभी हमने पढ़ा था दो तरीके होते हैं, एक गुणनखंड विधि जो कि आप छोटी क्लासों में यूज़ करते हो, और अभी जो आपने पिछले लेक्चर्स में सीखा वो क्या था कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम। उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि हम कोई भी दो गिवन नंबर होंगे उनको हम a equal to B Q plus R के तरीके से लिख सकते हैं। क्लियर है? हमें किसका एच सी एफ निकालना है? हमें 616 और 32 का यहाँ पर एच सी एफ निकालना है। क्लियर है? तो उसका तरीका क्या था कि 616 के इक्वल में क्या रखेंगे हम, 32 रखेंगे। और अब 616 को हम 32 से डिवाइड करके देखेंगे कि हमारे पास Q का मान कितना आए और R का मान कितना आता है। तो 32 को 2 से गुणा करते आता है चौंसठ। इसका मतलब हमें इसको सिर्फ एक ही बार यहाँ पर डिवाइड करना पड़ेगा और यहाँ पर हमारे पास आया 32। तो यहाँ पर हम जब माइनस करेंगे, 11 में से 2 माइनस करेंगे तो बचेगा 9 और 5 में से 3 माइनस करेंगे तो बचेगा 2 और आखिरी जो डिजिट है वो कितना है, 6। अब 32 को अगर हमें दो सौ छियानवे तक पहुंचना है तो हम इसको लगभग 8 या 9 बार हम इसको गुणा करके वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो हम इसको 8 बार हम इसको गुणा करके देखते हैं, हमारे पास जो नंबर आएगा वो आएगा 6 और यहाँ पर 1 एक्स्ट्रा रहेगा तो ये बन जाएगा 256। और अगर इसको हम 9 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास जो नंबर आएगा वो आएगा 8, यहाँ पर एक्स्ट्रा होगा 1 और ये बन जाएगा 288, यानी कि ये 9 टाइम यहाँ पर डिवाइड हो रहा है 288। और यहाँ पर जो रिमेनिंग बचेगा, जो शेषफल बचेगा वो होगा 16 में से 8 जाएंगे 8 और बाकी बचेंगे 0। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं into nineteen plus eight. Clear है? फिर हमने ये समझा था कि जो नंबर 616 और 32 में कॉमन है वो ही नंबर 32 और 8 में कॉमन होगा। तो क्यों ना हम 32 और 8 को ही सोल्व कर लें। तो 32 बराबर 8। अब कौन से नंबर से इसको मल्टीप्लाई करें कि 32 बन जाए, तो ये नंबर होता है हमारे पास 4 और प्लस रिमाइंडर कितना बचेगा, शेषफल कितना बचेगा इस बार, इस बार शेषफल बचेगा 0। तो यहाँ पर आप देखो कि लास्ट जो स्टेप थी इसके अंदर हमने किस नंबर से डिवाइड किया, इसमें हमने डिवाइड किया 8 से। तो अतः एच सी एफ बराबर आठ। तो आगे हम लिख सकते हैं अतः स्तंभों की अधिकतम संख्या आठ होगी। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।